Hello everyone, welcome back to math geometry का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है। SSC CGL TR two thousand fifteen में पूछे गए थे। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ए बी सी एक ट्रायंगल दिया हुआ है, AD is perpendicular to internal bisector of angle A B C of triangle ABC. D is drawn through D and parallel to BC to meet AC at E. If the length of AC is 12 centimeter, then the length of A is। अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया। कैसे निकलेंगे सर? देखो एक चीज़, ए बी सी एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है, बी के इंटरनल bisector को AD क्या करता है सर, 90 डिग्री पे यहाँ पे छेद करता है। ये डी है तो ये डी पॉइंट ले लेते हैं, ये 90 डिग्री दिया हुआ है। अच्छा इसको थोड़ा सा और आगे बना लेते हैं, अच्छा ठीक है, थोड़ा सा और आगे बना लेते हैं, तो ये क्या दिया हुआ है सर, 90 डिग्री दिया हुआ है, तो इसको लंबा जोड़ देता है तो ए एफ कर देता है, ठीक है, डी ई कर देता है। अच्छा डी ई दिया हुआ है, ई नहीं करते एफ करता है, क्यों? देखो D is drawn through D, D से डी ई को ड्रॉ किया गया है जो कि ये ई पॉइंट पे ए सी को छेद करता है, यहाँ तक दिया हुआ है, ठीक है, मीट करता है ए सी को, ठीक है। अब हमें देखो एक चीज़ क्या मिल गया, ये इंटरनल bisector, ये दोनों एंगल सेम है, ठीक है, ये 90 डिग्री है, मतलब ए डी भी अगर 90 डिग्री है तो sir A B D F क्या हो जाएगा सर, 90 डिग्री, क्योंकि ये एक ही स्ट्रेट लाइन हमने ड्रॉ किया था और इसके ऊपर ये परपेंडिकुलर था, तो ये दोनों 90 डिग्री है। तो बताओ ये दोनों एंगल क्या सेम बोल सकते हैं? ये एंगल थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं, बी ए डी के value and sir D F B के वैल्यू या फिर बी एफ डी के value, angle B A D, angle B A D बराबर angle sir B F D. अच्छा ठीक है, तो सिमिलरिटी मतलब ये सिमिलरिटी प्रॉपर्टी से हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये कॉन्ग्रुएंट है दोनों ट्रायंगल, क्योंकि देखो तीनों एंगल का सेम समान साइड्स, तीनों एंगल का मेजरमेंट सेम है, तो यहाँ से कॉन्ग्रुएंसी प्रॉपर्टी से बोल सकते हैं सर ए डी बराबर डी एफ, मतलब D is the mid point of A F, यहाँ तक सही है। अच्छा ठीक है, जैसे ही यहाँ तक मिल गया हमें, अब और क्या कर सकते हैं सर, यहाँ तक जैसे ही मिल गया तब हम लोग जाके बोल सकते हैं कि D parallel to F C है, देखो D E parallel to F C है और D mid point of A F दिया हुआ है, तो यहाँ से ई क्या हो जाएगा सर, मिड पॉइंट हो जाएगा मिड पॉइंट थ्योरम से। तो सर ई मिड पॉइंट हमें क्या दिया हुआ था सर, ए सी दिया हुआ था 12, तो ए ई के वैल्यू हमें निकालना था 6 आ जाएगा, option number 4 is the correct answer. इसमें आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, ये वाला प्रॉपर्टी आप प्रूफ एक बार सीख लो कॉन्ग्रुएंसी थ्योरम से, C P C, C P E C से, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा इसके बाद। ओके, ये ज्योमेट्री वाला क्वेश्चन आप कर लेना। अच्छा ये Telegram channel का लिंक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाओ जाके ज्वाइन करो, और ज्योमेट्री वाला playlist में आपको सारे के सारे ज्योमेट्री का क्वेश्चन मिलता रहेगा। Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.